नमस्कार साथियों, ipl की शुरुआत आज होने वाली है और एक बार फिर से सट्टेबाजों का दिन आने वाला है। ipl मतलब सट्टाबाजी और ये जम करके होता है, लेकिन खैर ये खेल भी है और इस खेल में पूरी देश दुनिया सबकी निगाह रहती है और जिसकी शुरुआत एक बार फिर से आज शाम के मैच से होने वाली है। और ipl 2023 का जो आगाज होगा उसमें डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात भिड़ेगी चार साल की विजेता चेन्नई से। आइए चलिए आज के मैच के बारे में आपसे मैं बात करता हूं। ipl के सोलहवां सीजन है ये, देखते ही देखते सोलहवां सीजन आ गया है और आगाज शाम को छह बजे अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होगा। आज ओपनिंग सेरेमनी होगा, रंगारंग कार्यक्रम होंगे, कई सारे सेलिब्रिटीज आएंगे, नाच गाना म्यूजिक धमाल सब होगा। इसके बाद शाम को साढ़े सात बजे मैच की शुरुआत होगी और इस मैच में डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात टाइटंस और चार बार की विजेता चेन्नई सुपर किंग्स के बीच मुकाबला होगा। और आपको पता ही है कि चेन्नई सुपर किंग्स में ms धोनी हैं, जो कि शायद ये उनका आखिरी टूर्नामेंट होगा, आखिरी ipl होगा और आखिरी cricket मैच भी होगा। अनुमान लगाया जा रहा है कि धोनी संन्यास लेने वाले हैं। ipl में पूरे चार साल के बाद ओपनिंग सेरेमनी होगी इस बार, क्योंकि कोविड के कारण ओपनिंग सेरेमनी को बंद कर दिया गया था और तीन साल बाद टूर्नामेंट होम और अवे फॉर्मेट में खेला जाएगा, यानी कि टीमें सात लीग मैच अपने घरेलू ग्राउंड पे और बाकी लीग मैच विपक्षी के घरेलू ग्राउंड पर खेलेंगी। आगे मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि गुजरात और चेन्नई का हेड टू हेड रिकॉर्ड, दोनों के top players, pitch report, weather report और पॉसिबल प्लेइंग इलेवन कौन-कौन होंगे इस बार, इसके बारे में मैं आपको आज बताने वाला हूं इस वीडियो में। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली चेन्नई सुपर किंग्स इस बार टूर्नामेंट की सबसे सफल और बेहद सफल टीमों में से एक है। टीम ने टूर्नामेंट में मुंबई के बाद सबसे ज्यादा चार बार खिताब जीता है। तेरह में से ग्यारह सीजन में टीम प्लेऑफ में पहुंची और नौ बार फाइनल भी खेला है। ये एक बड़ी उपलब्धि है चेन्नई सुपर किंग्स के लिए। पिछले सीजन के चौदह में से टीम चार ही मैच जीत सकी थी, इस कारण उन्हें नौवें नंबर पर रह करके टूर्नामेंट से वापस होना पड़ा था, यानी कि पिछला सीजन उनके लिए सबसे खराब प्रदर्शन का दिन था। टीम के चार विदेशी players Ben Stokes, Moeen Ali, Devon Conway, Mitchell Santner और डेन प्रिटोरियस इसमें से हो सकते हैं। महीश तीक्षणा शुरुआती मैचों के लिए अवेलेबल अभी नहीं है। इसके अलावा ऋतुराज गायकवाड़, रविंद्र जडेजा, दीपक चाहर, शिवम दुबे जैसे भारतीय प्लेयर्स भी चेन्नई सुपर किंग्स को मजबूती प्रदान करेंगे। और जो टॉप प्लेयर होंगे इस बार चेन्नई सुपर किंग्स में वो बेन स्टोक्स हैं, उसके बाद रविंद्र जडेजा हैं और महेंद्र सिंह धोनी हैं। गुजरात टाइटंस की अगर बात करें तो गुजरात टाइटल जो है वो डिफेंड का उनके ऊपर काफ़ी दबाव रहेगा, क्योंकि पिछले वो चैंपियन है और इसको लेकर के इस बार उनके ऊपर दबाव काफ़ी है। पिछले ipl सीजन में ही दो नई टीमों को जोड़ा गया, इसमें एक था गुजरात और दूसरा था लखनऊ। और आपको बता दूं कि गुजरात जो नई टीम थी उसने प्लेऑफ में पहुंची टीम और फाइनल जीत करके सबको चौंका दिया था पिछली बार। इस बार भी लगभग उन्हीं खिलाड़ियों के साथ ये टीम उतर रही है और इस टीम के ऊपर सबकी नज़र रहेगी, क्योंकि पिछले साल की ये चैंपियन टीम है और इसमें सबको ये देखना है कि बिल्कुल नई टीम थी और वो चैंपियन बन गई। और हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली गुजरात में राशिद खान, राहुल तेवतिया जैसे टॉप क्लास के ऑलराउंडर हैं। सबकी निगाह देखना है कि आज के जो उद्घाटन मैच है उसके ऊपर भी बनी हुई है कि आखिर ये कैसे लोग परफॉर्मेंस करते हैं। और टीम के जो चार विदेशी खिलाड़ी हैं उसमें Matthew Wade, Kane Williams, Rashid Khan और अल्जारी जोसेफ ये हो सकते हैं। डेविड मिलर शुरुआती कुछ मैचों में अवेलेबल नहीं रहेंगे। इसके अलावा शुभमन गिल, यश दयाल और मोहम्मद शमी जैसे टॉप क्लास भारतीय खिलाड़ी भी टीम में मजबूती दे रहे हैं। इंतजार रहेगा शाम साढ़े सात बजे का, जब मैच की शुरुआत होगी और देखना यह होगा कि धोनी की टीम भारी पड़ती है या दूसरी तरफ गुजरात टाइटंस। ये तो आने वाला आज शाम का काफ़ी बड़ा ये मुकाबला है जो कि अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में आज का मैच होने वाला है और ये मैच शुरुआती मैच ही काफ़ी ज़्यादा आकर्षण का केंद्र बनेगा।
हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली गुजरात टाइटंस का यह लीग में दूसरा ही सीजन है। सिर्फ पहला सीजन उन्होंने खेला और चैंपियन बन गई और पहले ही सीजन में सभी को चौंकाते हुए इस टीम ने टॉप किया था। तब दोनों टीमें लीग स्टेज में दो बार भिड़ी थी और दोनों ही मुकाबलों में गुजरात को जीत मिली थी। कोरोना के कारण पूरा टूर्नामेंट महाराष्ट्र के तीन स्टेडियम में खेला गया था। ऐसे में दोनों टीमें महाराष्ट्र में ही आमने सामने थी और दोनों टीमें पहली बार आज नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भिड़ेंगी। ऐसे में दोनों के बीच जो मुकाबला होने वाला है वो काफ़ी रोमांचक होगा। <clears throat> पिच की बात करें तो पिच बैटिंग के लिए अनुकूल है। यहाँ स्पिनर से ज़्यादा पेसर्स को मदद मिलती है पिच से और पहली पारी का जो औसत एवरेज है वो 173 रन्स का है, लेकिन चेज करने वाली टीम को यहाँ सफलता ज़्यादा बार मिला है और नए स्टेडियम पर हुए सात मैचों में पाँच बार जो चेज किया है उनको सफलता मिला है और दो बार पहले बैटिंग करने वाली टीम को सफलता मिला है। वेदर कंडीशन की बात करें तो अहमदाबाद में शुक्रवार शाम को टेम्परेचर 30 से 32 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की उम्मीद है। बादल छाए रहेंगे, हल्की बारिश की संभावना है, लेकिन मैच में नतीजा निकलेगा। प्लेइंग 11 पॉसिबल की बात करें तो गुजरात टाइटंस की जो टीम दिख रही है बनते हुए वो ये है कि हार्दिक पांड्या कप्तान होंगे, Shubman Gill, Matthew Wade wicket keeper होंगे, Sai Sudharsan, Kane Williams, Rahul Tewatia, Rashid Khan, R Sai Kishore, Yash Dayal, Alzarri Joseph और मोहम्मद शमी। और जो इम्पैक्ट प्लेयर्स हैं उनमें नाम आ रहा है के एस भरत का, शिवम मावी का, मोहित शर्मा, अभिनव मनोहर। चेन्नई सुपर किंग्स जिस पर कि सबकी निगाहें हैं, बहुत बड़ा रिकॉर्ड है इनका पिछले सभी ipl मैचों का और ipl सीजन्स का। और इस टीम के जो संभावित इलेवन है उसमें महेंद्र सिंह धोनी कप्तान रहेंगे, विकेट कीपर भी रहेंगे। Devon Conway, Ruturaj Gaikwad, Ben Stokes, Ambati Rayudu, Moeen Ali, Ravindra Jadeja, Shivam Dube, Mitchell Santner, Deepak Chahar और सिमरजीत सिंह। जो इम्पैक्ट प्लेयर्स होंगे उनमें अजिंक्य रहाणे, प्रशांत सोलंकी, राज्यवर्धन हंगरगेकर, तुषार देशपांडे, ये सारे लोग होंगे। और आज का मैच काफ़ी रोमांचक होने वाला है, तो शाम का इंतजार रहेगा और आपको मेरे इस चैनल पे ipl से जुड़ी हर खबर लगातार आपको मिलती रहेगी। और इस मैच के एक एक बॉल के ऊपर, एक एक रिकॉर्ड के ऊपर नज़र रहेगी, जो कि हम हमेशा आपको अपने चैनल के माध्यम से बताते रहेंगे। तो आइए चलिए मिलते हैं शाम को साढ़े सात बजे और इस रोमांचक मैच को नज़दीक से देखते हैं और देखते हैं कि आखिर जीत किसकी होती है। मेरा जो अनुमान है आज के मैच का कि जीत का जो परसेंटेज है वो महेंद्र सिंह धोनी की टीम चेन्नई सुपर किंग्स के लिए 60 परसेंट का है और गुजरात टाइटंस के लिए 40 परसेंट का है, यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स आज के मैच को जीत सकती है। ऐसे अनुमान के साथ मिलते हैं फिर कल के मैच के बारे में। Take care, good bye.